नमस्कार विद्यार्थियों, आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे और आज का अध्याय पढ़ने के लिए उत्साहित होंगे। आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ विज्ञान का अध्याय, खाद्य संसाधनों में सुधार। बच्चों, आप सभी जानते हैं कि हमारे देश की जनसंख्या निरंतर बढ़ रही है। हमारे देश की जनसंख्या 100 करोड़ से अधिक है और इतनी बड़ी जनसंख्या के पालन पोषण और पेट भरने के लिए हमें अनाज की आवश्यकता है। तो बच्चों, क्या आप ये समझते हैं कि हमारा देश ऐसा करने में सक्षम है? तो बच्चों, हमारे देश में हरित क्रांति आने के पश्चात फसलों का उत्पादन बढ़ा है, परंतु अभी भी हमें अपने खाद्य संसाधनों में सुधार की आवश्यकता है। आज के अध्याय में हम जानेंगे कि खाद्य संसाधनों में सुधार किस प्रकार से किया जा सकता है। बच्चों, आज के अध्याय में हम जानकारी प्राप्त करेंगे फसल उत्पादन में उन्नति, फसलों की किस्मों में सुधार, फसल उत्पादन प्रबंधन, फसल सुरक्षा प्रबंधन और पशुपालन के बारे में। सबसे पहले जानकारी प्राप्त कर लेते हैं फसल उत्पादन में उन्नति के बारे में। बच्चों, आप जानते ही हैं कि ऊर्जा की आवश्यकता के लिए हमें अनाज चाहिए होता है, जैसे गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा तथा ज्वार, जिससे कि हमें कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है। दालें जैसे चना, मटर, उड़द, मूंग, अरहर, मसूर से हमें प्रोटीन प्राप्त होता है। तेल वाले बीजों जैसे सोयाबीन, मूंगफली, तिल, अरंड, सरसों, अलसी और सूरजमुखी से हमें आवश्यक वसा प्राप्त होती है। सब्जियां, मसाले तथा फलों से हमें विटामिन तथा खनिज लवण, कुछ मात्रा में प्रोटीन, वसा और कार्बोहाइड्रेट भी प्राप्त होते हैं। कुछ फसलें चारा फसलें भी हैं, जैसे बरसीम, जई अथवा सुडान घास का उत्पादन पशुधन के चारे के रूप में किया जाता है। विभिन्न फसलों के लिए विभिन्न जलवायु संबंधी परिस्थितियों, तापमान तथा दीप्ति काल की आवश्यकता होती है, जिससे कि उनकी समुचित वृद्धि हो सके और वे अपना जीवन चक्र पूरा कर सकें। बच्चों, आप जानते ही हैं कि फसलें दो प्रकार की होती हैं, खरीफ की फसलें और रबी की फसलें। कुछ ऐसी फसलें जिन्हें हम वर्षा ऋतु में उगाते हैं, खरीफ फसल कहलाती हैं, जो जून से आरंभ होकर अक्टूबर मास तक होती हैं। कुछ फसलें शीत ऋतु में उगाई जाती हैं, जो नवंबर से अप्रैल मास तक होती हैं। इन फसलों को रबी फसल कहते हैं। धान, सोयाबीन, अरहर, मक्का, मूंग तथा उड़द खरीफ फसलें हैं, जबकि गेहूं, चना, मटर, सरसों तथा अलसी रबी फसलें हैं।
फसल उत्पादन में उन्नति की बात करें तो भारत में सन उन्नीस सौ बावन से सन 2010 तक कृषि भूमि में 25 प्रतिशत की वृद्धि हुई है, जबकि अन्न की पैदावार में केवल चार गुना वृद्धि हुई। पैदावार में यह उन्नति कैसे हुई? यदि हम कृषि में शामिल प्रणालियों के विषय में सोचें तो हम उनको तीन चरणों में बांट सकते हैं। सबसे पहले है बीज का चुनना, दूसरा फसल की उचित देखभाल, तीसरा खेतों में उगी फसल की सुरक्षा तथा कटी हुई फसल की हानि को रोकना। इस प्रकार फसल उत्पादन में सुधार की प्रक्रिया में प्रयुक्त गतिविधियों को निम्न मुख्य वर्गों में बांटा जा सकता है। सबसे पहले फसल की किस्मों में सुधार, फसल उत्पादन प्रबंध, फसल सुरक्षा प्रबंध। आइए बातचीत करते हैं फसल की किस्मों में सुधार कैसे किया जाता है। फसलों का अच्छा उत्पादन हो, यह प्रयास फसलों की किस्मों के चयन पर निर्भर करता है। फसल की किस्मों या प्रभेदों के लिए विशेष उपयोगी गुणों जैसे कि रोग प्रतिरोध क्षमता, उर्वरक के प्रति अनुरूपता, उत्पादन की गुणवत्ता तथा उच्च उत्पादन का चयन प्रजनन द्वारा कर सकते हैं। फसल की किस्मों में अच्छे गुणों को संकरण द्वारा डाला जा सकता है। संकरण विधि में विभिन्न अनुवांशिक गुणों वाले पौधों में संकरण करवाते हैं। यह संकरण अंतरा किस्मीय यानी कि विभिन्न किस्मों में, अंतरा स्पीशीज एक ही जीनस के दो विभिन्न स्पीशीजों में अथवा अंतरावंशीय यानी कि विभिन्न जेनरा में हो सकता है। फसल सुधार की दूसरी विधि है अच्छे गुणों वाले जीन को डालना। इसके परिणाम स्वरूप अनुवांशिकीय रूपांतरित फसल प्राप्त होती है। कृषि प्रणालियां तथा फसल उत्पादन मौसम, मिट्टी की गुणवत्ता तथा पानी की उपलब्धता पर भी निर्भर करता है। चूँकि मौसम परिस्थितियां जैसे सूखा तथा बाढ़ का पूर्वानुमान कठिन होता है, इसलिए ऐसी किस्में अधिक उपयोगी होती हैं जो विविध जलवायु परिस्थितियों में भी उग सकें। इसी प्रकार ऐसी किस्में बनाई गई हैं जो उच्च लवणीय मिट्टी में भी उग सकें। किस्मों में सुधार के कुछ कारक हैं जो कि इस प्रकार हैं। सबसे पहले उच्च उत्पादन। प्रति एकड़ फसल की उत्पादकता बढ़ाई जा सके ऐसी किस्म को चुना जाता है। उन्नत किस्में। फसल उत्पाद की गुणवत्ता प्रत्येक फसल में भिन्न होती है। दाल में प्रोटीन की गुणवत्ता, तिलहन में तेल की गुणवत्ता और फल सब्जियों का संरक्षण महत्वपूर्ण है। जैविक तथा अजैविक प्रतिरोधता। जैविक यानी कि रोग, कीट तथा निमेटोड तथा अजैविक जैसे कि सूखा, क्षारता, जलाक्रांति, गर्मी, ठंड तथा पाला परिस्थितियों के कारण फसल उत्पादन कम हो सकता है। इन परिस्थितियों को सहन करने वाली किस्में फसल उत्पादन में सुधार कर सकती हैं।
परिपक्वन काल में परिवर्तन। फसल को उगाने से लेकर कटाई तक कम से कम समय लगना आर्थिक दृष्टि से अच्छा होता है। इससे किसान प्रतिवर्ष अपने खेतों में कई फसलें उगा सकते हैं। कम समय होने के कारण फसल उत्पादन में धन का खर्चा भी कम होता है। अगला है व्यापक अनुकूलता। व्यापक अनुकूलता वाली किस्मों का विकास करना विभिन्न पर्यावरणीय परिस्थितियों में फसल उत्पादन को स्थायी करने में सहायक होता है। और अंतिम कारक है ऐच्छिक सस्य विज्ञान गुण। उदाहरण के लिए चारे वाली फसलों में लंबी तथा सघन शाखाएं ऐच्छिक होती हैं। अनाज के लिए बौने पौधे उपयुक्त हैं ताकि इन फसलों को उगाने के लिए कम पोषकों की आवश्यकता हो। इस प्रकार सस्य विज्ञान वाली किस्में अधिक उत्पादन प्राप्त करने में सहायक होती हैं। आइए अब बात करते हैं फसल उत्पादन प्रबंधन की। फसल उत्पादन प्रबंधन के अंतर्गत तीन मुख्य कारक हैं: पोषक प्रबंधन, सिंचाई, फसल पैटर्न। पोषक प्रबंधन। पौधों के लिए 16 पोषक तत्व आवश्यक हैं। पौधों को पोषक तत्व वायु, जल और मृदा से प्राप्त होते हैं। वायु से कार्बन और ऑक्सीजन, पानी से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, मृदा से दो प्रकार के पोषक तत्व प्राप्त होते हैं। वृहत पोषक, वह तत्व जो अधिक मात्रा में होने चाहिए वृहत पोषक कहलाते हैं, जैसे कि nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium और सल्फर। इसी प्रकार सूक्ष्म पोषक तत्व जिनकी पौधों को कम मात्रा में आवश्यकता होती है वे हैं लोहा, manganese, boron, zinc, copper, chlorine और मॉलिब्डेनम। आइए अब बात कर लेते हैं खादों के बारे में। उत्पादन बढ़ाने के लिए मृदा में इन पोषकों को जैविक अथवा रासायनिक खादों, जिन्हें उर्वरक कहा जाता है, के रूप में डालकर उसकी उपजाऊ शक्ति में वृद्धि की जा सकती है। आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं जैविक खाद के बारे में। जैविक पदार्थों के उपयोग के आधार पर खादों को तीन वर्गों में वर्गीकृत कर सकते हैं: कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट, हरी खाद। कंपोस्ट और वर्मी कंपोस्ट। सफाई कर्मचारी कूड़ा इकट्ठा करके ट्रकों द्वारा खुले क्षेत्रों में जहां गहरे गड्ढे होते हैं वहां पर ले जाते हैं। इन खुले क्षेत्रों में गहरे खड्डे होते हैं और इन्हें भराव क्षेत्र कहा जाता है। भराव क्षेत्र में कूड़े करकट को उपयोगी और अनुपयोगी भागों में बांट दिया जाता है। अनुपयोगी भाग को भराव क्षेत्र में फैलाकर मिट्टी की परत के साथ ढक दिया जाता है।
कूड़े करकट के उपयोगी भाग के निपटारे के लिए भराव क्षेत्रों के निकट ही कंपोस्ट बनाने वाले क्षेत्र विकसित कर लिए जाते हैं। बच्चों, कंपोस्ट किसे कहते हैं? कंपोस्ट काले रंग का पदार्थ होता है जो कूड़े करकट के पूर्ण रूप से गलने सड़ने से बनता है और इसकी कोई गंध भी नहीं होती। कंपोस्ट एक प्रकार की खाद है जिसका उपयोग पौधों के लिए किया जाता है। कुछ पदार्थ गलने सड़ने से खाद में परिवर्तित हो जाते हैं और इस प्रक्रिया को कंपोस्टिंग कहा जाता है। वर्मी कंपोस्टिंग। कंपोस्टिंग की एक किस्म वर्मी कंपोस्टिंग है। बच्चों, केचुओं को किसानों का मित्र जीव भी कहा जाता है। आओ यह पता लगाएँ कि केचुए की एक प्रजाति लाल केचुए कंपोस्टीकरण में किस प्रकार उपयोगी हैं। लाल केचुओं की सहायता से कंपोस्ट बनाने की इस विधि को वर्मी कंपोस्टिंग अथवा वर्मी कंपोस्टीकरण कहा जाता है। लाल केचुए के दांत नहीं होते, इनमें एक विशेष प्रकार की संरचना होती है जिसे कंठ अथवा गिजर्ड कहते हैं, जो भोजन को पीसने में इसकी सहायता करता है। लाल केचुए अधिक गर्म या ठंडे वातावरण में जीवित नहीं रह सकते, उन्हें आसपास नमी की आवश्यकता होती है। आओ अब वर्मी कंपोस्टीकरण को एक प्रक्रिया द्वारा समझें। मैदान में एक गड्ढा खोदें अथवा एक लकड़ी के बक्से को किसी ऐसे स्थान पर रखें जो न बहुत गर्म हो और न ठंडा। गड्ढे अथवा बक्से के तल पर एक जाल या मुर्गा जाली बिछाओ। जाली के ऊपर हरे पत्ते, पौधों की सूखी डालियाँ और स्ट्रॉ यानी कि फूस भूसा भी बिछा सकते हैं। थोड़ा पानी छिड़क कर इस परत को गीला करो। अब कुछ लाल केचुए गड्ढे अथवा बक्से में रखो और इन्हें जूट की बोरी या पुरानी चादर या घास के साथ हल्का सा ढक दो। अब गड्ढे में फल सब्जियों का अपशिष्ट अवशेष, बची हुई चाय पत्ती, अधिक पौधे और खरपतवार डाल दें। कुछ दिनों बाद गड्ढे वाले पदार्थों को धीरे-धीरे हिलाते रहें। तीन चार हफ्तों बाद गड्ढे में मिट्टी जैसा नरम पदार्थ दिखाई देगा। यह आपकी वर्मी कंपोस्टिंग है। इस उत्तम वर्मी कंपोस्ट को आप अपने बगीचे, गमलों या खेतों में डाल सकते हैं। आइए बात करते हैं हरी खाद के बारे में। फसल उगाने से पहले खेतों में कुछ पौधे जैसे पटसन, मूंग अथवा ग्वार आदि उगा देते हैं और तत्पश्चात उन पर हल चलाकर खेत की मिट्टी में मिला दिया जाता है। ये पौधे हरी खाद में परिवर्तित हो जाते हैं जो मिट्टी को नाइट्रोजन तथा फास्फोरस से परिपूर्ण करने में सहायक होते हैं। आइए बच्चों, अब बात कर लेते हैं उर्वरकों के बारे में। यह व्यावसायिक रूप पर बनाए गए पादप पोषक हैं। यह पौधे को नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम देते हैं। उर्वरकों के निरंतर उपयोग के साथ मृदा की गुणवत्ता में कमी भी आ जाती है, इसलिए हमें जैविक खाद का अधिक प्रयोग करना चाहिए।
सिंचाई। भारत में अधिकांश खेती वर्षा पर आधारित है, अर्थात अधिकांश क्षेत्रों में फसल की उपज समय पर मानसून आने और वृद्धि काल में उचित वर्षा होने पर निर्भर करती है। इसलिए कम वर्षा होने पर फसल उत्पादन कम हो जाता है। फसल की वृद्धि काल में उचित समय पर सिंचाई करने से संभावित फसल उत्पादन में वृद्धि हो सकती है। भारत में अनेक पानी के स्रोत हैं और विभिन्न प्रकार की जलवायु है। इन परिस्थितियों में विभिन्न प्रकार के सिंचाई की विधियों का उपयोग किया जाता है। इन स्रोतों के कुछ उदाहरण हैं कुएँ, नहरें, नदियाँ तथा तालाब। कुएँ। कुएँ दो प्रकार के होते हैं, खुदे हुए कुएँ तथा नलकूप। खुदे हुए कुएँ द्वारा भूमिगत जल स्तरों में स्थित पानी को एकत्रित किया जाता है। नलकूप में पानी गहरे जल स्तरों से निकाल लिया जाता है। इन कुओं से सिंचाई के लिए पानी को पंप करके निकाला जाता है। नहरें। यह सिंचाई का एक बहुत विस्तृत और व्यापक तंत्र है। इनमें पानी एक या अधिक जलाशयों अथवा नदियों से आता है। मुख्य नहर से शाखाएँ निकलती हैं जो विभाजित होकर खेतों में सिंचाई करती हैं। नदी जल उठाव प्रणाली। जिन क्षेत्रों में जलाशयों से कम पानी मिलने के कारण नहरों का बहाव अनियमित या अपर्याप्त होता है, वहाँ जल उठाव प्रणाली अधिक उपयोगी रहती है। नदियों के किनारे स्थित खेतों में सिंचाई करने के लिए नदियों से सीधे ही पानी निकाला जाता है। तालाब। छोटे जलाशय जो छोटे क्षेत्रों में बहे हुए पानी का संग्रह करते हैं, तालाब का रूप ले लेते हैं। बच्चों, अब हम बात करेंगे फसल पैटर्न के बारे में। अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए फसल उगाने की विभिन्न विधियों का उपयोग कर सकते हैं। मिश्रित फसल में दो या दो से अधिक फसलों को एक साथ ही एक खेत में उगाते हैं, जैसे कि गेहूँ और चना अथवा गेहूँ और सरसों अथवा मूंगफली तथा सूर्यमुखी। इससे हानि होने की संभावना कम हो जाती है, क्योंकि फसल के नष्ट हो जाने पर भी फसल उत्पादन की आशा बनी रहती है। अंतराफसलीकरण। अंतराफसलीकरण में दो अथवा दो से अधिक फसलों को एक साथ एक ही खेत में निर्दिष्ट पैटर्न पर उगाते हैं। कुछ पंक्तियों में एक प्रकार की फसल तथा उनके एकांतर में स्थित दूसरी पंक्तियों में दूसरी प्रकार की फसल उगाते हैं। इसके उदाहरण हैं सोयाबीन और मक्का अथवा बाजरा और लोबिया। फसल का चुनाव इस प्रकार किया जाता है कि उनकी पोषक तत्वों की आवश्यकताएँ भिन्न-भिन्न हों, जिससे पोषकों का अधिकतम उपयोग हो सके। इस विधि द्वारा पीड़क व रोगों को एक प्रकार की फसलों के सभी पौधों में फैलने से रोका जा सकता है।
इस प्रकार दोनों फसलों से अच्छा उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है। अब बात कर लेते हैं फसल चक्र के बारे में। किसी खेत में क्रमवार पूर्व नियोजित कार्यक्रम के अनुसार विभिन्न फसलों को उगाने को फसल चक्र कहते हैं। परिपक्वन काल के आधार पर विभिन्न फसल सम्मिश्रण के लिए फसल चक्र अपनाया जाता है। एक कटाई के बाद कौन सी फसल उगानी चाहिए, यह नमी तथा सिंचाई की उपलब्धता पर निर्भर है। अब बात करेंगे फसल सुरक्षा प्रबंधन के बारे में। खेतों में फसल खरपतवार, कीट, पीड़क और रोगों से प्रभावित होती है। खरपतवार, इन्हें नियंत्रित न करने पर फसलों को नुकसान होता है। खरपतवार कृषि योग्य भूमि में अनावश्यक पौधे होते हैं जो फसल के साथ उग जाते हैं। उदाहरणतः गोखरू, गाजर घास व मोथा। ये खरपतवार भोजन, स्थान तथा प्रकाश के लिए पौधों से यानी कि फसलों से स्पर्धा करते हैं। यह पोषक तत्व भी चूस लेते हैं और फसलों की वृद्धि में रुकावट डालते हैं। इन्हें प्रारंभिक अवस्था में ही खेतों से निकाल देना चाहिए। कीट पीड़क, सामान्य रूप में कीट पीड़क तीन प्रकार से पौधों पर आक्रमण करते हैं। ये मूल, तने तथा पत्तियों को काट देते हैं। ये पौधों के विभिन्न भागों से कोशिकीय रस को चूस लेते हैं तथा ये तने तथा फलों में छिद्र कर देते हैं। पौधों में कई प्रकार के रोग भी होते हैं। पौधों में ये रोग बैक्टीरिया, कवक तथा वायरस जैसे रोग कारकों द्वारा होते हैं। ये मिट्टी, पानी तथा हवा में उपस्थित रहते हैं और इन माध्यमों द्वारा ही पौधों में फैलते हैं। खरपतवार, कीट और रोगों पर नियंत्रण कई विधियों द्वारा किया जा सकता है। इनमें से सर्वाधिक प्रचलित विधि पीड़कनाशी रसायन का उपयोग है, जो कि कीटनाशी तथा कवकनाशी हो सकते हैं। खरपतवारों पर काबू यानी कि नियंत्रण पाने के लिए यांत्रिक विधियों का उपयोग किया जाता है। खरपतवारों को खत्म करने के लिए कुछ सुरक्षित तरीकों के साथ-साथ समय पर फसल उगाना, उचित क्यारियां तैयार करना, अंतरा फसलीकरण तथा फसल चक्र को अपनाना भी शामिल है। पीड़कों को हटाने के लिए कुछ सुरक्षित तरीके हैं। फसलों की प्रतिरोध क्षमता वाली किस्मों का उपयोग तथा ग्रीष्म काल में हल से जुताई करना। गर्मी के मौसम में गहराई तक हल चलाकर खेत जोता जाता है ताकि खरपतवार और पीड़क नष्ट हो जाएं। आइए अब बात कर लेते हैं अनाज के भंडारण की। कृषि उत्पाद के भंडारण में बहुत हानि हो सकती है। इस हानि के लिए कुछ जिम्मेवार कारक इस प्रकार हैं। जैविक कारक, कीट, कृंतक, कवक, चिंचड़ी और जीवाणु अनाज को नुकसान पहुंचाते हैं। अजैविक कारक, भंडारण के स्थान पर उपयुक्त नमी व ताप का अभाव होने पर भी फसल को यानी कि कृषि उत्पाद को भारी नुकसान पहुंचता है।
निरोधक तथा नियंत्रण विधियों का उपयोग भंडारण करने से पहले किया जाता है। इसमें शामिल है दानों की सफ़ाई, धूप में सुखाना, पीड़कों को मारने वाले रसायनों के साथ धूमकों का उपयोग आदि विधियाँ। आइए बच्चों, अब बात कर लेते हैं पशुपालन के बारे में। इसके अंतर्गत गाय, भैंस, भेड़ें, बकरी पालना, मुर्गी पालना, मछली उत्पादन आदि शामिल हैं। पशुधन के प्रबंधन को ही पशुपालन कहा जाता है। पशुपालन के दो उद्देश्य हैं, एक तो दूध प्राप्त करने के लिए तथा दूसरा कृषि कार्य करने के लिए पशुओं को पालना। दूध देने वाली मादा पशुओं को दुधारू पशु कहा जाता है। कृषि कार्य करने के लिए जिनके उदाहरण इस प्रकार हैं, हल चलाना, सिंचाई करना, बोझा ढोना, इसके लिए पशुओं को पाला जाता है। भारतीय पालतू पशुओं की दो मुख्य स्पीशीज हैं, वॉस बुवेलिस यानी कि भैंस और वॉस इंडिकस यानी कि गाय। पशुओं की सफ़ाई बहुत आवश्यक है। पशुओं से उच्च उत्पादन यदि प्राप्त करना है तो उनका रख रखाव, उनकी सफ़ाई वगैरह का ध्यान भी रखना चाहिए। पशुओं के शरीर पर प्रतिदिन खरखरा मारकर धूल तथा झड़े हुए बाल को उतार देना चाहिए। पशुओं के आवास को भी साफ़ सुथरा रखना चाहिए। आवास छतदार और रोशनदान युक्त होना चाहिए। आवास पशुओं को वर्षा, गर्मी और सर्दी से बचाकर रखने वाला होना चाहिए। अब पशुओं का भोजन या आहार कैसा हो इसके बारे में भी जान लेते हैं। दुधारू पशु के आहार की आवश्यकता दो प्रकार की होती है। एक प्रकार का आहार जो उसके स्वास्थ्य को अच्छा रखे, दूसरा वह जो दूध के उत्पादन को बढ़ाए। पशुओं के आहार के अंतर्गत आते हैं मोटा चारा यानी कि रुक्षांश। इसमें रेशे होते हैं जो कि पशुओं के लिए आवश्यक होते हैं। दूसरा सांद्र चारा, इसमें प्रोटीन और अन्य पोषक तत्व होते हैं। बच्चों, पशुओं में भी बहुत से रोग होते हैं और पशुओं को इन रोगों से बचाना आवश्यक होता है। पशुओं में बाह्य परजीवी तथा अंतः परजीवी दोनों ही होते हैं। बाह्य परजीवी यह त्वचा पर रहते हैं और त्वचा के रोग उत्पन्न करते हैं। अंतः परजीवी यह अमाशय या आंत में उपस्थित रहते हैं और आंत और अमाशय की बीमारियाँ फैलाते हैं। इनके उदाहरण कृमि और पर्णकृमि हैं जो कि यकृत को भी प्रभावित करते हैं। पशुओं को समय-समय पर टीकाकरण और डॉक्टरी जाँच कराकर इन रोगों से बचाया रखा जा सकता है। आइए बच्चों, अब बात करते हैं कुक्कुट या मुर्गी पालन के बारे में। मुर्गी पालन अंडे और मांस के लिए किया जाता है, इसलिए कुक्कुट पालन में उन्नत मुर्गी की नस्लें विकसित की जाती हैं। मुर्गी की उच्च नस्लों को उत्पन्न करने के लिए संकरण कराया जाता है। संकरण के लिए निम्नलिखित गुण होने आवश्यक हैं।
चूजों की संख्या तथा गुणवत्ता, उच्च तापमान को सहने की क्षमता, देखभाल में कम खर्च की आवश्यकता, अंडे देने वाली मुर्गी का आकार छोटा करना, संकरण भारतीय नस्ल जैसे एसिल तथा विदेशी नस्ल जैसे लेग हॉर्न में किया जाता है। अंडों तथा ब्रॉयलर का उत्पादन। चूजों को ब्रॉयलर के रूप में उत्पादित किया जाता है तथा मांस के प्रयोजन के लिए विपणन किया जाता है। अच्छी प्रबंधन प्रणाली के लिए अच्छा आहार, आवास, उचित ताप, स्वच्छता और रोगों से बचाव आवश्यक है। ब्रॉयलर के आहार में प्रोटीन, वसा आदि मुख्य होते हैं, जबकि अंडा देने वाली मुर्गियों के लिए विटामिन ए और विटामिन के युक्त आहार आवश्यक होते हैं। मुर्गियों में जीवाणु, विषाणु, कवक और परजीवी रोग बहुत होते हैं, इसलिए साफ सफाई का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए। आइए बच्चों, अब बात कर लेते हैं मत्स्य उत्पादन यानी कि मछली उत्पादन के बारे में। हमारे भोजन में मछली प्रोटीन का एक समृद्ध स्रोत है। मछली उत्पादन में पंखयुक्त मछलियाँ, कवचीय मछलियाँ जैसे प्रॉन और मोलस्क सम्मिलित हैं। मछली प्राप्त करने की दो विधियाँ हैं। एक तो प्राकृतिक स्रोत जिसे मछली पकड़ना कहते हैं, दूसरा स्रोत मछली पालन या मछली संवर्धन है। मछलियों के जल स्रोत समुद्री जल तथा ताज़ा जल जो कि लवणीय जल है होते हैं। अलवणीय जल नदियों तथा तालाबों में होता है। आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं समुद्री मत्स्यिकी के बारे में। भारत का समुद्री मछली संसाधन क्षेत्र 7500 किलोमीटर समुद्री तट तथा इसके अतिरिक्त समुद्र की गहराई तक है। समुद्री मछली पकड़ने के लिए विभिन्न प्रकार के जालों का उपयोग किया जाता है। मछली पकड़ने वाली नावों से मछली को पकड़ा जाता है। आम प्रचलित समुद्री मछलियों की किस्में इस प्रकार हैं: पॉम्फ्रेट, मैकरल, टूना, सार्डाइन तथा बॉम्बे डक। कुछ आर्थिक महत्व वाली समुद्री मछलियों का समुद्री जल में संवर्धन भी किया जाता है। इनमें प्रमुख हैं मुलेट, भेटकी, पर्ल स्पॉट, कवचीय मछलियां जैसे झींगा, मस्सल तथा ऑयस्टर एवं कुछ समुद्री खरपतवार। ऑयस्टर का संवर्धन मोतियों को प्राप्त करने के लिए भी किया जाता है। भविष्य में समुद्री मछलियों का भंडार कम होने की अवस्था में इन मछलियों की पूर्ति संवर्धन के द्वारा हो सकती है। इस प्रणाली को समुद्री संवर्धन यानी कि मैरीकल्चर कहते हैं। आजकल सैटेलाइट तथा प्रतिध्वनि गंभीरता मापी से खुले समुद्र में मछलियों के बड़े समूह का पता लगाया जा सकता है तथा इन सूचनाओं का उपयोग कर मछली का उत्पादन बढ़ाया जा सकता है।
अंत्यस्थली मत्स्यिकी ताज़ा जल के स्रोत नाले, तालाब, पोखर तथा नदियाँ हैं। खारे जल के संसाधन जहाँ समुद्री जल तथा ताज़ा जल मिश्रित होते हैं, जैसे कि नदी मुख जिसे एस्चुरी कहा जाता है, तथा लेगून भी मत्स्य भंडारण के मुख्य क्षेत्र हैं। मछली संवर्धन कभी-कभी धान की फसल के साथ भी किया जाता है ताकि मछलियाँ खेत के जल में ही पाली जा सके। मछलियों की आहार के प्रति आदतें भिन्न-भिन्न होती हैं, इसलिए एक एक हरे मछली पालन में पाँच अथवा छह मछलियों की स्पीशीज इकट्ठी पाई जा सकती हैं। इस प्रकार के मछली पालन को मिश्रित मछली कल्चर प्रणाली कहा जाता है। उदाहरण के लिए कटला मछली जल की सतह में अपना भोजन लेती है, रोहू मछली तालाब के मध्य क्षेत्र से अपना भोजन लेती है, मृगल तथा कॉमन कॉप तालाब की तली से अपना भोजन लेती है, ग्रास कॉप खरपतवार खाती है। इस प्रकार ये सभी मछलियाँ साथ-साथ रहते हुए भी बिना स्पर्धा के अपना-अपना आहार लेती हैं। इससे तालाब से मछली के उत्पादन में वृद्धि होती है। मिश्रित मछली संवर्धन की एक समस्या है कि इनमें से कई मछलियाँ केवल वर्षा ऋतु में ही जनन करती हैं। यहाँ तक कि यदि मत्स्य डिंब देशी नस्ल से लिए जाएं तो अन्य स्पीशीज के डिंबों के साथ मिल सकते हैं। अतः मछली संवर्धन के लिए अच्छी गुणवत्ता वाले डिंभों का उपलब्ध न होना एक गंभीर समस्या है। इस समस्या के समाधान के लिए ऐसी विधियाँ खोजी जा रही हैं कि तालाब में इन मछलियों का संवर्धन हार्मोन के उपयोग से ही किया जा सके। इससे ऐच्छिक मात्रा में शुद्ध मछली के डिंभ प्राप्त होते रहेंगे। आइए अब अंत में बात करते हैं मधुमक्खी पालन के बारे में। मधु या शहद का सर्वत्र उपयोग होता है, अतः इसके लिए मधुमक्खी पालन का उद्यम एक कृषि उद्योग बन चुका है। चूँकि मधुमक्खी पालन में पूंजी निवेश कम होता है, इसलिए किसान इसे धनार्जन का अतिरिक्त साधन मानते हैं। शहद के अतिरिक्त मधुमक्खी के छत्ते से मोम भी प्राप्त होता है। मोम का उपयोग औषधि तैयार करने के लिए किया जाता है। व्यावसायिक स्तर पर मधु उत्पादन के लिए देशी किस्म की मक्खी एपिस सेरेना इंडिका, सामान्य भारतीय मक्खी, एपिस डॉर्सेटा, एक शैल मक्खी तथा एपिस फ्लोरी लिटिल मक्खी का उपयोग किया जाता है। इसी के साथ एक इटली मक्खी जिसे एपिस मेलिफेरा का उपयोग करके मधु के उत्पादन को बढ़ाने के लिए किया जा रहा है।
अतः व्यावसायिक मधु उत्पादन में इस मक्खी का उपयोग प्राय किया जाता है। इटली मक्खी में मधु एकत्र करने की क्षमता बहुत अधिक होती है। वे डंक भी कम मारती हैं और वे निर्धारित छत्ते पर काफ़ी समय तक रहती हैं और तीव्रता से प्रजनन करती हैं। व्यावसायिक मधु उत्पादन के लिए मधु वाटिका अथवा मधुमक्खी फार्म बनाए गए हैं। मधु की कीमत अथवा गुणवत्ता मधुमक्खियों के चारागाह अर्थात उनको मधु एकत्र करने के लिए उपलब्ध फूलों पर निर्भर करती है। मधुमक्खियां फूलों के मकरंद तथा पराग को एकत्र करती हैं। चारगाह की पर्याप्त उपलब्धता के लिए चारगाह विकसित की जा सकती है। इसके अतिरिक्त फूलों की किस्में बनाई जा सकती हैं जिससे मधु के स्वाद को निर्धारित किया जाए। आइए अभी तक जो हमने पढ़ा है उसकी दोहराई कर लेते हैं। फसल के लिए अनेकों पोषक तत्व आवश्यक हैं। हवा से कार्बन तथा ऑक्सीजन, पानी से हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन एवं मिट्टी से शेष पोषक तत्व प्राप्त होते हैं। इन पोषकों में कुछ पोषक कम मात्रा में चाहिए जिन्हें सूक्ष्म पोषक कहा जाता है और कुछ पोषक अधिक मात्रा में चाहिए जिन्हें वृहत पोषक कहते हैं। फसल के लिए पोषकों के मुख्य स्रोत खाद तथा उर्वरक हैं। मिश्रित फसल में दो अथवा दो से अधिक फसलों को एक ही खेत में एक साथ उगाया जाता है। फार्म पशुओं के लिए उचित देखभाल तथा प्रबंधन जैसे कि आवास, आहार, जनन तथा रोगों पर नियंत्रण की आवश्यकता होती है। इसे पशुपालन कहते हैं। कुक्कुट पालन घरेलू मुर्गियों की संख्या बढ़ाने के लिए करते हैं। कुक्कुट पालन के अंतर्गत अंडों का उत्पादन और मुर्गी के मांस के लिए ब्रॉयलर उत्पादन है। समुद्री मछलियों को पकड़ने के लिए प्रतिध्वनि गंभीरता मापी तथा उपग्रह द्वारा निर्देशित मछली पकड़ने के जाल का प्रयोग किया जाता है। मिश्रित मछली संवर्धन तंत्र प्राय मत्स्य पालन के लिए अपनाया जाता है। मधुमक्खी पालन मधु तथा मोम प्राप्त करने के लिए किया जाता है। अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूंगा, आशा करता हूं कि आपको उनके उत्तर आते होंगे। पहले रिक्त स्थान। व्यापक स्तर पर शहद उत्पादन के लिए यह स्थापित किए जाते हैं। मधुमक्खी पालन क्षेत्र इसका उत्तर है। हमारे भोजन में यह जंतु प्रोटीन का एक समृद्ध स्रोत है। तो सही उत्तर है मछली। वैसे आप इसके और भी उत्तर दे सकते हैं जैसे कि मुर्गी का मांस इत्यादि, परंतु इसका यहां पर उत्तर आएगा मछली। दूध देने वाली मादा पशुओं को यह कहा जाता है। तो सही उत्तर है दुधारू पशु। डैश व्यावसायिक रूप में बनाए गए पादप पोषक हैं। तो सही उत्तर है उर्वरक। वर्मी कंपोस्ट बनाने के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है। तो बच्चों सही उत्तर है लाल केचुए।
अब कुछ प्रश्न। बच्चों, रबी और खरीफ की फसलों के दो दो उदाहरण दीजिए। तो सही जवाब है, रबी की फसल के दो उदाहरण हैं गेहूं, चना। इसके अतिरिक्त आप मटर इत्यादि भी कह सकते हैं। खरीफ की फसल के दो उदाहरण हैं अरहर, धान। इसके अतिरिक्त सोयाबीन या मक्का इत्यादि भी उत्तर हो सकते हैं। अगला प्रश्न, ब्रॉयलर को आहार में कौन से पोषक तत्वों की अधिक आवश्यकता होती है? तो सही जवाब है प्रोटीन तथा वसा प्रचुर मात्रा में उसके भोजन में होने चाहिए। और अगला प्रश्न, अंडे देने वाली मुर्गियों के लिए कौन से पोषक तत्व होने चाहिए? तो अंडे देने वाली मुर्गियों के भोजन में विटामिन के और विटामिन ए की अधिक मात्रा होनी चाहिए। इसी के साथ हमारा अध्याय यहाँ समाप्त होता है। आशा करता हूँ कि आपने अध्याय को भलीभांति समझा होगा। अब बच्चों, इसे अपने पाठ्य पुस्तक में से भी पढ़िए और अभ्यास के प्रश्नों को हल करने की कोशिश कीजिए। पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद बच्चों।